वारे में शवण करेंगे कृष्णा यिवा सुधीवाय हरै पर्मात्मनी प्रडतिकली सिनासाय गुविंदाय नमो नमा भगवान हमारे समस्त कष्टों का नास करें प्रडत जनों को हमीशा सहारा दीनी वाले ऐसे भगवान स्री कृष्टों के चरणों में कोटी-कोटी वन्दा नमन आज जन्मास्टमी का पावन अउसर है तो भगवान कृष्टों की बिसे में जो भागवाजी में चरेत्र आया है उसमें श्री शुकदेव जी श्रवड करा रहे थी तब राम जी का जन्माया राम जन्म के हेतु अनेका परम विचित्र एक तेका तो परिची जी ने बहुत समास्विदी से राम कथा कुष्टों वड़ कर लिया लेकिन जैसे ही भगवान कृष्टों का चरेत्र आया और शुकदेव जी आगे बढ़ते जा रहे थे समास्विदी से तो परिची जी ने का नहीं माराज भगवान कृष्टों के विसे में मुझे विसेश चर्चा करनी है आपसे विसेश कथा श्रमड करनी है क्योंकि मेरा भगवान से रिस्ता है शुकदेव जी ने का कौन सा रिस्ता है बोले कि जन्म दाता से बढ़कर प्राण दाता होते है तो पहला भगवान से रिस्ते बनाए भगवान को केवल भगवान तक ही मत मानिये क्योंकि भगवान से जब हमारे रिस्ते होंगे तो मोह जो है वो हमारे बंधन का कारण ना हो करके मोच का कारण बन जाएगा हम लोग क्या करते हैं संसार में मोह होता है हर रिस्ते में माता में, पिता में, पत्नी में, भाई में, बेहन में जितने भी संसार के रिस्ते हैं सब में मोह हो जाता है उसी प्रकार यदि हमारा भगवान से मोह हो जाए तो ये बंधन का कारण नहीं ये मोच का कारण हो जाएगा तो परिजी जी कहते हैं मेरा भगवान से रिस्ता है इसलिए मुझे भगवान के बारे में विसेज कथा शमण करनी है भगवान का प्राकट कैसे हुआ तो वैसे तो गिताजी में कहा गया है परित्राणाय साधू नाम बीनासाय चादुस्कृताम धर्मसंस्थापनार्थाय संभुवामी योगे योगे जब जब हमारे इस धर्ती पर पाप अदिदिक बढ़ जाते हैं और दुस्त दैत योत्पन भ मैं आहम होते हैं जो अर्टी को कि कस्देए प्रताणित करते हैं उनके उधार के लिए कर दर्ति मां के लिए गुव के लिए घुमणों की रच्छा के लिए भागवान इस धर्ती पर अवतार लेते हैं लिकिन जन्मा परमात्मा को जन में लेनी क्या Σक्टा यूं पर इस भगवान अपनी इच्छा से निज इच्छा निर्मे तनू माया गुनगोपार ऑपनी इच्छा से लेते उनके सामें किСी की इच्छा नहीं जलती है उस्वयम उनकी इच्छा चलती है और वैसे प्रभु ब्रकूटी विलास स्रस्टी ले हो हुई जिसके ब्रकूटी मात्र तेड़ी करने से संसार का स्रजन हो जाता है पालन हो जाता है संगार हो जाता है उसे अवतार की कोई जरूरत नहीं है लेकिन वह अपनी इच्छा से क्योंकि जैय जैय सुरे नायक जैन सुख दायक प्रणत पाल भगवन ता गोदुज हितकारी भगवान जबॉब्रामणों के हितकर है गोव माता के हितकर है तो गोव माता भगवान 16 के पास जाती है और रोतिवे कहती है कि प्रवु मेरी समस्या का समाधान करिए मैं पापियों से प्रताडित हो चुकी हूँ ब्रम्भदेव जी ने कहा problem बड़ी है तो problem का solution मेरे पास नहीं है problem बड़ी है तो solution भी बड़े के पास होगा और ब्रभमा जी गव माता को ले करके भगवान के पास आए भगवान से कहने लगे प्रभू आप अवतार लेजिए भगवान ने कहा अवस में अवतार लूँगा लेकिन मेरे अवतार के कई कारण होंगे आप सब जाईए गव माता को लगा प्रभू अश्वासन दे रहे हैं तो गव माता ने कहा प्रभु बताईए आप किसके अवतार लेंगे तब प्रभु ने बताया कि मैं देव की और वसदेव के अवतार लोगा आप सब जाईए और समस्त देवी देवता आप सब भी ब्रज में अवतार लीजिए तो सारे देव जा जा करके अवतार लेने लगे और जब भगवान के प्राकट का समय आया तो लिखा गया कि अत्र सर्व गुड़ो प्रेता काला परम सोभना जैसे काल बहुत विकराल होता है और जिसा कि भगवान का प्राकट मर्द रात्री में हुआ है और रात्री का छड जो होता है योगियों के लिए स्वेसकर होता है लेकिन वो काल का टाइम चलता होता है उसमें संसारियों के लिए वो बहुत बुरा समय है तो अत्व सर्व गोडो प्रेताह काला परमसोबना जो काल बहुत bé है आज उसको भगवान ने परमसो भाय मान कर दिया प्रकती में छटाए में अद्वुत वसंत आ गया अद्वुत सौंदर्य आ गया नदियों में जलधाराएं प्रवाहित होने लगी और मदरा त्री बारा वजी का समय आ गया और भगवान तो वैसे है कि मंगल भ Rabbit अ ओवन अमगल हरी अधिर अजीर विहारी जो मंगलों का नास कर दे और मंगल का स्रजन कर दे तो जब भगवान स्वयम प्रगट होते हैं तो समatively मंगल विद्दमान हो जाते हैं जो काल बुरा है वोकाल परम सोभाय मान हो जाता है और आज भगवान के जब प्राकट का समय आया तो मद्र रात्री 12 वजे भगवान ससंख चक्रम सक्रीट कुंदलं भगवान संक्ह चक्र पद्म गदा ले करके प्रगटी तो उस समय देवतावनी प्रगट होकर यह गर्वस्त गोविंद के स्तूती की और कहा कि सत्ति वृतं सर्थी परंत्रिसत्यम सत्य योणिम निहितं चसत्त्य सत्यस शथ्यास मृत्यस नेत्रम सत अत्यात्मे कम्त्वाम सेृण प्रपन्नहा दीवताओं यहां बगवान को सत्य कहा है और जैसा क्या भगवान ऑवतार है क्ला ओतार हैं लिकिन जो पूर आवता है वो कृष्ण Tucsonस का है भगवान राम आयी तो ऐसा कहा जाता है संतों से भी स्रवड किया है कि भगवान 12 कलाओं से पूड़ थे लेकिन जब स्वैम कृष्ण जी आए उस समय भगवान 16 कलाओं से पूड़ थे इसलिए अद्भुत समय आया भगवान के प्राकट का और देवताओं ने सत्त वृत कहा सत्त कह करके गर्वस्त गोविंद किस्तूती की और सारे देवताओं को भगवान ने कहा कि आप आप जाएए और व्रज में अवतार लीजिए देवतालुक चेले गए और भगवान संकल्प के द्वारा प्रगट हुए देव की मया और वस्दिव जी ने कहा प्रभू आप तो आयूदे लेकर के आये हैं और हम तो आपको बालक के रूप में पाने के लिए तब कर रहे थे भगवान ने कहा मैं अवस्द से बालक बनूगा पर उसके पहले मैं आप से चर्चा करना चाहता हूँ कि जैसा देव की मा और पस्दिव जी के च्छे पुत्रों के हत्या कंस ने कर दी भगवान ने कहा एक एक पुत्रों की हत्या हुई है यदि मैं बालक रूप में आया तो हूँ सकता है कंस मेरा भीवद कर दे इसलिए मैं संख चकर गड़ा पदम लेकर के आया हूँ कि अभी इसका पिनास कर देता हूँ मैया ने का नहीं प्रभू हम तो आपको बाल रूप में पाना चाहते हैं भगवान ने लेरा की और भगवान छोटे से बाल रूप में प्रगट हो गए लेकिन उसके भगवान के प्रगट होनी से पहले दीव की और वस्दिव जी ने कितनी यात क्योंकि जीवन में जो व्यक्ति जितना उचाई पर होता है उसके दुख भी उतने ही बड़े होते हैं लेकिन देवकी और वस्दिव जी के जीवन से हमें सीखना चाहिए कि उन्होंने हार नहीं मानी जीवन में हमें छोटा सा कस्टम मिल जाता है हम लोग रोने लगते हैं लोग तो यहां तक करते हैं कि अपना भगवान ही बदल लेते हैं अगर भगवान हमारी एक विसना पूरी करें तो लोग भगवान ही बदल लेते हैं लेकिन देखके और वस्दिव जी से सीखना चाहिए कि एक पुत्र कीरतिमान की हत्या हुई तो भी भगवान पर भरोसा रहा एक एकर के छे पुत्रों के हत्या हो गई फिर भी भगवान पर भरोसा रहा और जब भगत आर्थ भाव से भगवान का पूरते हां टीवोटी हो जाता है तब भगवान को उसके आवतार लेना होता है और आज मेरे प्रवु ने बाल रूप में आवतार लिया है बुली व हो है उसने निवेदित किया जब भगवान जेल से निकले और जब ब्रम्व जीवन में आता है तो समस्त बंधनों से मुक्त कर देता है आज भगवान जेल में आए सारे पहरेदार सो गए हत्कडियां बेडियां खुल गई और वसुदेव जी भगवान कृष्ण को लेकर के नंद की ओर चलने लगे तभी आज घनों ने बादलों ने देखा कि हमारे घन से आम जा रहे हैं तो ववर्स पर जन्यहा आज वारिस करने लगे मंद मंद फुवार भगवान के उपर वरसने लगी तब हमारे शेष्णांग जी ने देखा कि मेरे छोटे से बाल पर वुव हैं और कहीं थंड न लग जाए कहीं सरदी न लग जाए तो मेगो ने बारिस की और सेष्णांग ने छत्र कर लिया और आगे बढ़े तो यमना मेया ने देखा मेरे प्रेतम आ रहे हैं प्रेतम को कै यसे प्रसंद करूं तो मैया उफान में बहने लगी इतना उफान में बहने लगी कि नंद बाबा की डाढ़ी वसुदेव जी की डाढ़ी तक आ गई और भगवान ने अपना चरण किया वैसे ही मैया डाउन हो गई और आज मेरे बाल प्रभू नंद जी के आगन में आए आ पधारे स्वेम बलराम चीर उनका योग माया ने हरंड करके देवकी के गर्व से रोहनी के गर्व में पहुंचा दिया और भगवान ने कहा कि अब स्वेम यसोदा जी के यहां योग माया की रूप में छोटी सी नन्नी सिकन्या के रूप में आप प्रगट होई तो आज माया को सब कोई भजे और माधों भजे ना कोई जो कदापी माधों भजे माया चेरी होई तो जो माधों को विस्ता है तो उसी समस्त बंदनों से भगवान मुक्त कर देते हैं तो आज ऐसा ही गोकुल का कुछ द्रश्य था सब लोग सो गए सारे द्वार खुले थे सब आनं कि ना के बगल में चोटी सी प्यारी सी लाली लेटी है तो अपने लाला को लटाया और चोटी सी लाली को लेकर के चल दिये हैं और और इंदेर प्राता काल्य हुई उधर वस देवजी लेकर के गए और जैसे ही माया आई माया समस्त वंदनों को पकड लेती है और जैसे ही माया आई तो आज तो इतना रोई इतना रोई सारे हत्खडिया बेडिया लग गई कंस उसकी आवाज से इतना प्रताडित हुआ कि वो दोड़ा दोड़ा भागता आया मेरे काल ने जन में ले लिया और वैसे एक बात कहूं जितनी अच्छे जन मास्ट में कंसनी मनाई सायद को ही मना पाए इसलिए हमारे व्रज में बहुत अच्छे से जन मास्ट में मनाई जाती है अब वैसे कहा जाता है जग ओरी व्रज हो रहा तो व्रज में तो सारे उस सो बड़े दोण धाम से मनाई जा प्रिवेस किये जैसे कि संसार की लोकिक भासा में कहें गर्भ में लेकिन भगवान गर्भ में नहीं आए मन से हरदय में आए और जब हरदय में आए तो मैया का अध्वुत सौंदर हो गया कंस की पूरी में जहां अधेरा चाया था वहां प्रकास हो गया गुंचाय मान हो गया इतना अद्बुत प्रकास हो गया कि कंस भागता भागता दिव की मैया के सन्मुक आया तो उस तेज को देख नहीं पाया और इतना चिंतन करने लगा कि उसने नौ महीने तक जन्मास्ट में मराई प्रतीक छड यदि भोजन करता तो उसे कृष्ण दिखता काला काला मुरल्यू पानी पीता तो उसे कृष्ण दिखता कुछ भी करता सोता तो उसे पढ़चाई दिखती तो कृष्ण दिखता तो नहों महीने कंस ने ऐसी जन्माष्ट भी मनाई कृष्ण को याद करते हुए हम भी प्रियास करें कि हम भी हर्चण कृष्ण जैसा ही कंस जैसा ही भाव रख करके कृष्ण को याद करें क्योंकि कहा गया है कि अधिकतर देखा जाता है कि जितना मित्र का चिंतन नहीं होता उतना सत्र का होता है मित्र को हम कभी है या ना करेग लेकिन सत्र को हम प्रतिछन यह आद करते हैं तो ऐसा आए भाव भगवान से जोड़ाए कि एक भी सांस भगवान के बिना हमारी वीती ही न तो आज जैसे ही योग golden माया कन्स के хот में आई तो जोड-जोड से रोने लगी कश ने सोचा कि मेरे काल का प्रकट हो गया है कंस ने उसे उठाया गोद में और देखा यह लाली है विचार करने लगा लाला भी लाली हो सकता है और लाली भी लाला हो सकता है अर्थात की मिरा काल हो सकती है और कंस ने जैसे ही अस्ट बुजी मैया को पटकनी का प्रयास के अवैसे ही मैयाकास में चली गए और बोली तुम मुझे क्या मारेगा तेरे मारने वाले ने अवतार ले लिया है तो उसी स में भगवान की माया का भी प्रकट हुआ और भगवान का भी प्रकट हुआ इसलिए आग को दोनों के जर्मुसों की बहुत बहुत बधाईया और इदर नंद भवन में उत्सव होने लगा कि नंद जो ग्वालन आपकड़े कही लोगन नाचन को विविसाए गोद भरे कसी फे विदार दियो नंद बबाबा सब लोग हसाए आज इसी भाव को पाने के लिए समस्त देशवासी ब्रजधाम आते हैं क्योंकि यहां दूद दही की बरसात और माखन मिस्री की बरसात होती है और विहारी जी का पावन उत्सव मनाया जाता है आप सभी को एक बार पुना जन मास्ट मी की धेरो धेरो सुपकाम नाए जैशी क्ष्णा राधी राधी